Hello everyone NK education channel पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। बीपीएससी 3.0 की जो टेंटेटिव डेट थी उसको चेंज किया गया है। रिवाइज्ड डेट आपका रिवाइज्ड एग्जाम कैलेंडर फिर से जारी हुआ है, जिसमें ज़्यादा संशोधन नहीं हुआ है, लेकिन संशोधन हुआ है। उसी संशोधन को हम आपको बताने वाले हैं। साथ ही BPSC TRE 2.0 के सप्लीमेंट्री रिजल्ट में क्या रहा, क्या रिजल्ट आएगा या नहीं आएगा, साथ में ही BPSC TRE 2.0 का नया रिजल्ट जारी हुआ है, जिसमें कुछ आपत्तियां थी जिस वजह से उस रिजल्ट को जारी नहीं किया गया था, तो उस रिजल्ट को जारी किया गया है। उन सभी अभ्यर्थियों की लिस्ट हम आपको दिखाएंगे जो कि इस आपत्ति वाली लिस्ट में वो आए हैं, यानी कि उनका नंबर आ गया है, वो टीचर बन गए हैं। उनको हम आपको इसके बाद दिखाएंगे। पहले आपको हम एग्जाम की डेट दिखा देते हैं जो रिवाइज्ड एग्जाम कैलेंडर जारी किया गया है। आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे होंगे बीपीएससी की हमने वेबसाइट से इसे डाउनलोड किया है, जहां पर उन्होंने अपना एग्जाम कैलेंडर कल की डेट में इशू कर दिया था, जहां पर टीचर रिक्रूटमेंट एग्जाम ये है आपका, क्योंकि इन्होंने तो पूरा करेंगे, लेकिन आपके से जो संबंध रखता है वो है टीचर रिक्रूटमेंट एग्जाम यानी टीआरई, जिसको लिखा हुआ है फ्रॉम 24 अगस्त। तो 24 अगस्त को ये आपका एग्जाम होगा और इसका रिजल्ट आएगा 24 सितंबर को, यानी जस्ट वन मंथ, आपका एक मंथ बाद रिजल्ट ये दे देंगे। तो आपको 24 अगस्त, अगस्त में ही पहले था, लेकिन एक दो दिन का हेरफदल हो जाता है और ये अभी भी टेंटेटिव लिखा हुआ है यहाँ पर देखिए, क्योंकि कुछ चीज़ें बहुत टेक्निकल भी होती हैं और सामाजिक, राजनीतिक बहुत सारे मुद्दे होते हैं, कई बार हमारी परीक्षा को ही मुद्दे हो जाते हैं, तो जो इसीलिए टेंटेटिव लिखा जाता है। इसलिए उन्होंने पहले ही बता दिया कि 24 अगस्त को आपका एग्जाम होगा, 24 सितंबर को आपका रिजल्ट दे दिया जाएगा, तो आप तैयारी करते रहें। बाकी अब बात कर लेते हैं हम दूसरी जो बीपीएससी के सप्लीमेंट्री रिजल्ट के रिगार्डिंग है। जो आप सभी का सप्लीमेंट्री रिजल्ट है, उस सप्लीमेंट्री रिजल्ट में आपके में जो अभ्यर्थी गए हुए थे, हमने कल भी आपको बताया था कि बीपीएससी के जो चेयरमैन हैं उन्होंने जो ट्वीट किया था उसकी फोटोकॉपी निकलवा कर वो सभी वहाँ विभाग गए, तो विभाग ने कह दिया ये हमारा काम नहीं है। फिर वो बीपीएससी गए तो बीपीएससी वालों ने भी कह दिया हमारा काम नहीं है। तो अभ्यर्थी बेचारे परेशान हैं, लेकिन उन्होंने एकजुटता दिखाई है। आप इसी प्रकार से अपनी एकजुटता दिखाते रहें। कुछ आवाज़ वहाँ तक पहुँची है, कुछ सुरबुराहट नज़र आती है, इसलिए आप इस कार्य में लगे रहें। हालांकि अभी तक किसी ने कहा नहीं है, क्योंकि जो एक वीडियो मैंने पहले बनाया था आपने देख लिया होगा, एक लेटर जारी हुआ है जिसमें सप्लीमेंट्री रिजल्ट के रिगार्डिंग जो आपका पूरक परिणाम है, जिस पूरक परिणाम में बिल्कुल साफ मना कर दिया गया है कि नहीं आएगा। तो लेकिन अब जब आप फिर से प्रयास कर रहे हैं तो कुछ सुरफुराहट सी नज़र आती है, इसलिए आप लगे रहिएगा। बहुत अभ्यर्थी हैं, कुछ टुकड़ों में ना जाइएगा, हमारी रिक्वेस्ट है, इसलिए हम वीडियो बनाते हैं ताकि हमारी वीडियो के माध्यम से जब हमारी वीडियो बहुत ज़्यादा से ज़्यादा शेयर होती है तो लोगों तक आवाज़ पहुंचती है आपकी। इसलिए हम भी आपसे कहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में आप जाइए और अपनी आवाज़ उठाइए। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करिएगा ताकि प्रत्येक कैंडिडेट तक वीडियो पहुँचे और आपकी आवाज़ पहुँच सके। तो आइए अब तीसरे पॉइंट पर हम बात कर लेते हैं। हम, हमने इस वीडियो में तीन पॉइंट बताए थे कवर करने के लिए। एक तो बीपीएससी का जो नया एग्जाम रिवाइज्ड कैलेंडर है वो, दूसरा बीपीएससी सप्लीमेंट्री रिजल्ट जो हमने बता दिया अभी, और तीसरा है जो BPSC TRE 2.0 के अभ्यर्थियों का रिजल्ट आया है, ये वो रिजल्ट है जिसमें आप देख सकते हैं यहाँ पर जिनका आपत्ति थी, जिनकी उनकी आपत्ति का निवेदन कर निस्तारण हो गया है, क्योंकि उन्होंने किसी कारणवश इनके डॉक्यूमेंट्स में कोई ना कोई या कोई शपथ पत्र नहीं लगा था, लेकिन वैसे ये सभी अभ्यर्थी ओके थे, कोई ना कोई इनके साथ कारण रहा, टेक्निकल इशू रहा, जो भी रहा। तो अब इन आपत्ति निस्तारण के बाद इनका रिजल्ट जारी कर दिया गया है। यहाँ पर देखें आप, विज्ञापन संख्या सत्ताईस ओब्लिक दो हज़ार तेईस यानी T R E two point zero की ये विज्ञापन संख्या थी, जिसके अंतर्गत यहाँ पर आप साफ देखेंगे के आधार पर प्रकाशित परीक्षा फल के प्राप्त आपत्ति आवेदन के निस्तारण के पश्चात कट ऑफ से अधिक अंक पाए जाने के कारण, कट ऑफ से अधिक अंक हैं इन सभी के, आयोग निम्नांकित उम्मीदवारों को शिक्षा विभाग के अंतर्गत निम्नांकित वर्ग विषयों में सफल घोषित करता है आपत्ति आवेदन के निस्तारण के बाद। यहाँ पर ये पॉइंट देखें आप, और इनके अंक भी अच्छे थे। ये वो कैंडिडेट हैं, आप देख लें। प्राथमिक वर्ग में तो ये हैं, विषय जनरल है और रोल नंबर आप देख लें यहाँ पर, कैटेगरी एस टी एफ यानी फीमेल है एस टी, ये अपना रोल नंबर देख लें। और इधर ही विषय उर्दू है, यहाँ पर दो कैंडिडेट के नाम आए हैं, ये रोल नंबर है पहले पे और दूसरे पे ये दो रोल नंबर हैं, एक दोनों फीमेल है, ये भी E B E B C से बिलोंग करती हैं। अब देख लेते हैं हम मध्य वर्ग यानी क्लास सिक्स टू एट। आप स्क्रीनशॉट जरूर ले लें क्योंकि बोला हुआ थी जल्दी ध्यान नहीं रहता है, इसलिए स्क्रीनशॉट भी लेते रहे। ये मैथमेटिक्स और साइंस का है, इस सभी का आप स्क्रीनशॉट ले लें। ये सभी अभ्यर्थी उत्तीर्ण हैं और ये बीपीएससी से अब चयनित टीचर बन चुके हैं। बहुत बहुत कॉन्ग्रेचुलेशंस आप सभी को। यहाँ पर इंग्लिश विषय के हैं, आप स्क्रीनशॉट ले लें इन सभी का, मैं इसलिए थोड़ी देर रुकी हुई हूँ। ये सोशल साइंस का है, ये उर्दू का है नीचे, और साइड में इधर संस्कृत है, ये संस्कृत है इधर।
ये सभी उत्तीर्ण घोषित किए जाते हैं। आई होप आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। एक बार और ऊपर कर देती हूँ, अगर ऊपर वाला नहीं लिया है तो यहाँ से ऊपर प्राथमिक का था ये, दूसरे नंबर पे सिक्स टू एट ये आपने ले लिया होगा। अब नीचे देख लीजिए, क्लियर चीज़ लिखी हुई है कि मूल परीक्षा फल में अंकित सभी शर्त यथावत इसी में भी लागू होंगी, यानी जो शर्तें पहले थी वही इसमें भी आपके साथ भी लागू होंगी, एवं यह परीक्षा फल भी उसी प्रकार पूर्णतः सशर्त है। पूर्व में प्रकाशित मूल परीक्षा फल के लिए निर्धारित कट ऑफ में कोई परिवर्तन नहीं हुआ है, वही कट ऑफ है, वही सब कुछ है, बस आपत्ति निस्तारण हुआ है जिसके आधार पर आप सभी को योग्य पाया गया है और आपका रिजल्ट घोषित किया गया है और आप सफल घोषित हुए। इन सभी के रिगार्डिंग चाहे BPSC TRE 1 2 का सप्लीमेंट्री रिजल्ट हो या आपका विद्यालय आवंटन हो, इन सबसे संबंधित जो भी अपडेट मुझे मिलता है मैं तुरंत आपको अपडेट करने का प्रयास करती हूँ। सो प्लीज़ इसलिए चैनल सब्सक्राइब करके रखिए ताकि आप अपडेट होते रहें। वीडियो को अंत तक देखने के लिए thank you and thanks for watching.